पूत्र स्वर्गौासी सरदार तरलोचन सिंग वजीर और मेरे साथ बैठे हुए सभी साथियों की तरफ से आप सभी मीडिया से आए हुए पत्रकारों का आभारी हूँ की आपने अपने माध्यम से मेरे पिता जी के कातिलों से लेकर शड़ेंतरकारियों तक के पकड़े जाने की सही खबर पब्लिक डोमेन तक पहुँचाने में अपना निरंतर योगदान दिया है मेरे पिता जी का कतल जो दिल्ली में 3 सब्तमबर 221 में हुआ इसकी जान परताल की भाग दोर दिल्ली पुलिस की कराईम ब्रांच समाल रही है जो आप पत्रकार बली बांती जानते हैं 18 जन्वरी 2023 लगबग डेड़ साल के बाद जब हरप्रीत सिंग की रिमांड दिल्ली कराईम ब्रांच को मिली जिसकी पूस्ताश के दोरान जो तत्यफ सामने आने आए उनके अधार पर तीन कॉंस्पिरेटर्स गिरफतार हुए जिन में से एक कॉंस्पिरेटर का नाम एफ पायार में भी धर्ज था हमारा आज एकत्रिद होने का कारण है कि इन अरेस्ट होने के बाद सम्पीपल इन आशोसाइटी वह वेस्टे इंटरस्ट वह वेस्टेटर्स वह गिवन I want to bring to the notice of general public through this medium the accused Sudarshan Singh is a willful bank defaulter who has siphoned money in crores of rupees of the people of JNK and misused the funds through his fraudulent companies he has impacted a lot of people among the society who are frightened to step out and speak as these people use pressure and influence The second thing is that the arrested accused used every influence to derail the investigation prior to the arrest and after the arrest now are trying to misuse through the official positions being held by their family members by approaching high officials in Delhi and also in Delhi police मैं आपके माधियम से जेकी यूटी के माननिया लेटिनेंट गोवर्नर मनोच सिना जी से आग्रे करूंगा सिर्फ इस इस पर विशेश रूप से कारवाई की जाए और स्वरगवासी सरदार तलोचिन सिंग वजीर जी के कतल में गिरफतार अपरादियों को कड़ी से कड़ की सजा मिले हम आप से ही इनसाफ की गोहार लगाते हैं मैं कराइम ब्राइब